हेलो फ्रेंड्स, आइए आज हम बात करेंगे नासा का JAMES WEBB SPACE TELESCOPE के बारे में, जो कि लॉन्चिंग के लिए तैयार है। फ्रेंड्स, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। जैसा कि फ्रेंड्स 25 दिसंबर को अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा इसे लॉन्च करेगी और फ्रेंड्स अंतरिक्ष में हबल की जगह लेगा एडवांस टेलीस्कोप। जैसा कि फ्रेंड्स, इससे पहले अंतरिक्ष में हबल टेलीस्कोप थी, जिसकी जगह अब लेगा JAMES WEBB TELESCOPE, जो कि नासा की नई टे, नई टेलीस्कोप है, नई और एडवांस टेलीस्कोप है। जैसा कि फ्रेंड्स जैसा कि फ्रेंड्स न्यूज़ आ रही है उसके अनुसार 10 अरब डॉलर के टेलीस्कोप में लगे हैं सोने की परत वाले 18 षटकोण परावर्तक, जो कि फ़ोटो खींचेंगे फ्रेंड्स। जैसा कि फ्रेंड्स, अगर आपने हाल में अंतरिक्ष की कोई अद्भुत तस्वीर देखी है तो संभव है कि वह तस्वीर नासा के हबल टेलीस्कोप ने खींची होगी। और अगर आप अंतरिक्ष में दिलचस्पी रखते हैं तो आपको पता होगा कि हबल टेलीस्कोप किस मशीन का नाम है। कई बार इसे अंतरिक्ष में धरती की आँख भी कहा जाता है। कई बार इसे अंतरिक्ष में धरती की आँख भी कहा जाता है, लेकिन ये मशीन अब पुरानी हो चुकी है और अक्सर ख़राब रहती है, जैसा कि हर इलेक्ट्रॉनिक आइटम के साथ होता है। जैसा कि फ्रेंड्स, अब हबल की जगह लेगा नासा की नई टेलीस्कोप, जिसका नाम है James Webb space telescope. James Webb space telescope, जो कि अंतरिक्ष में नासा की नई आँख होगी। जैसा कि जैसा कि फ्रेंड्स, JAMES WEBB TELESCOPE पुराने हबल टेलीस्कोप से ज़्यादा ताकतवर होगी और इसमें मीलों प्रकाश वर्ष, यानी कि इसमें मीलों प्रकाश वर्ष दूर मौजूद आकाशगंगा, एस्टेरॉयड, ब्लैक होल और एलियंस के दावों पर खोज में मदद मिलेगी। जैसा कि फ्रेंड्स, टेलीस्कोप में इस टेलीस्कोप में लगा है 21.32 फीट चौड़ा सोने का शीशा। नासा ने इसके लॉन्च के बारे में जानकारी दी है। यह फ्रेंच गुयाना स्थित कोरोव लॉन्च स्टेशन से एरियन फाइव ई सी ए रॉकेट की मदद से 25 दिसंबर को लॉन्च किया जाएगा। JAMES WEBB SPACE TELESCOPE जल्द ही अंतरिक्ष में लॉन्च होने वाला सबसे शक्तिशाली टेलीस्कोप बनने वाला है। इसे नासा यूरोपियन स्पेस इसे नासा यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कनाडाई स्पेस एजेंसी ने मिलकर बनाया है। नासा के नए टेलीस्कोप को टेलीस्कोप में नासा के नए टेलीस्कोप में एक गोल्डन मिरर लगा हुआ है, जिसकी चौड़ाई 21.32 फीट है। यह मिरर बेरिलियम से बने 18 षटकोण टुकड़ों को जोड़कर बनाया गया है। हर टुकड़े पर 48.2 ग्राम सोने की परत चढ़ी है, जिससे यह एक परावर्तक की तरह काम करेगा, जिससे ये एक परावर्तक की तरह काम करेगा, जिससे फ्रेंड्स ये एक रिफ्लेक्टर की तरह काम करेगा, यानी कि परावर्तक परावर्तक यानी कि रिफ्लेक्टर की तरह काम करेगा। जैसा कि friends James Webb's James Webb telescope को करीब 15 लाख किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जाएगा। जैसा कि फ्रेंड्स अंतरिक्ष में सौर कचड़ों से भरा हुआ है अंतरिक्ष, जो जो कि लगातार घूमता रहता है और साथ ही फ्रेंड्स विशालकाय उल्का पिंड और धूमकेतु भी उपग्रहों के लिए एक बड़ा खतरा है फ्रेंड्स। ऐसे में इस टेलीस्कोप को ऐसे खतरों से बचाने की ज़िम्मेदारी वैज्ञानिक की होगी। और मित्रों, बता सकता हूँ कि अगर इसे कोई नुकसान नहीं हुआ तो यह पाँच से दस साल तक लगातार अपना काम करता रहेगा और टेलीस्कोप से अंतरिक्ष को देखने के लिए आपको सिर्फ नासा के इंस्टाग्राम पेज पर जाना होगा, लेकिन वैज्ञानिकों के लिए इसे अंतरिक्ष में भेजना एक बेहद ही मुश्किल काम है। जैसा कि फ्रेंड्स इस भारी भरकम टेलीस्कोप को 15 लाख किलोमीटर की ऊंचाई पर भेजना और फिर इसे तय और तय स्थान पर और सही एंगल पर स्थापित करना एक बड़ी चुनौती होती है। जैसा कि फ्रेंड्स टेलीस्कोप को सही एंगल पर सेट करना एक बेहद ही पेचीदा काम है, क्योंकि फ्रेंड्स तस्वीर की गुणवत्ता इसके एंगल पर ही निर्भर करती है। और JAMES WEBB TELESCOPE 25 दिसंबर को लॉन्च होगा और फरवरी में यह 40 दिन बाद अंतरिक्ष की पहली तस्वीर खींचेगा। यह टेलीस्कोप पुराने हबल से काफ़ी अलग है। खराबी आने पर हबल के विपरीत धरती से ही इसकी मरम्मत की जा सकेगी। जैसा कि फ्रेंड्स, यदि इसमें कोई भी खराबी आती है तो इसे वहीं पर, मतलब अंतरिक्ष में ही इसे इसकी मरम्मत की जा सकती है, जबकि हबल में ऐसा नहीं था। और और फ्रेंड्स, जैसा कि नासा ने शक्तिशाली हबल दूरबीन को 24 अप्रैल दो उन चौबीस अप्रैल 1990 को जब अंतरिक्ष में लॉन्च किया था, उसके एक दिन बाद इसे अपनी ड्यूटी पर तैनात किया गया। यानी कि उसके एक दिन बाद से ही हबल टेलीस्कोप अपना काम करना शुरू कर दिया। करीब एक महीने तक वहाँ रहने के बाद हबल ने पहली बार अपनी आँख, पहली बार फ़ोटो 20 मई 1990 को खींची थी और अंतरिक्ष से आसमान के एक हिस्से की तस्वीर भेजी थी। जैसा कि फ्रेंड्स, हबल का पूरा सिस्टम वर्ष 2009 में अंतिम बार बदला गया था और नासा के प्रवक्ता ने कहा था कि कंप्यूटर में चार मेमोरी मॉड्यूल है, लेकिन केवल एक की ही ज़रूरत है। वर्ष 1990 में लॉन्च किया गया हबल टेलीस्कोप अब धीरे धीरे ख़राब हो रहा है, यानी कि धीरे धीरे वो बूढ़ा होता जा रहा है। कई बार इसकी मरम्मत की गई है, फिर भी इसमें दिक्कतें आने लगी है। इसलिए नासा अब हबल की जगह 10 अरब डॉलर के JAMES WEBB TELESCOPE लॉन्च करने जा रही है। जैसा कि फ्रेंड्स, JAMES WEBB TELESCOPE महंगा महंगा होने के बावजूद भी पैसा वसूल होगा। ये टेलीस्कोप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को भी देखने में सक्षम होगा, यानी यह बेहद दूर स्थित धुंधले तारों और आकाशगंगाओं को भी साफ देखा जा सकेगा स्पेस वेब टेलीस्कोप के ज़रिए। उम्मीद की जा रही है कि जेम्स वेब जेम्स वेब के स्पेस में जाने से ब्रह्मांड की उत्पत्ति और एलियंस की मौजूदगी जैसे दशकों पुराने रहस्य को भी सुलझा पाएगी नासा। और फ्रेंड्स, जैसा कि स्पेस वेब टेलीस्कोप है, इसकी ये ज़्यादा एडवांस है नासा के हबल टेलीस्कोप से। और फ्रेंड्स, जैसा कि इसमें धरती पर से ही इसके मतलब इसके प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सकेगा, इसके टेक्निकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सकेगा। Friends, thank you friends, please subscribe my channel friends.